दोस्तों, आज आप सीखेंगे पाँच साल के छोटे बच्चे के अंदर IV Cannula किस प्रकार से लगाया जाता है। तो सबसे पहले आपको वेन को सेलेक्ट करना है और वेन को सिलेक्ट करने के बाद उसको स्पीड स्वैब से अच्छे से क्लीन कर लेना है और जैसा कि वीडियो में दर्शाया जा रहा है उस प्रकार से बच्चे का जो हैंड है उसको होल्ड कर लेना है, यानी पकड़ लेना है। उसके बाद में आपको जो IV Cannula है उसको अनरेप करना है और IV Cannula को अनरेप करने के बाद जो आपने when select की है उसको स्ट्रेट कर लेना है, जैसा कि आपको यहाँ पे देख पा रहे हैं, ताकि जो वेन है इधर उधर फिसले नहीं। और उसके बाद में आपको IV Cannula को धीरे से इसके अंदर इंसर्ट करना होता है। हल्का सा इंसर्ट करने के बाद आपको जो थोड़ा सा आगे की तरफ इंसर्ट करने के बाद आप देखेंगे पीछे की तरफ स्टिलेटर के अंदर यदि ब्लड आ गया है तो स्टिलेटर को पीछे की तरफ पुल आउट करेंगे और Cannula को आगे की तरफ इंसर्ट करते जाएंगे और देख सकते हैं कि स्टिलेटर के अंदर ये ब्लड आपको दिखाई दे रहा है। उसके बाद में बच्चे के हाथ को अच्छे से होल्ड कर लेंगे, Cannula को एनएस की सहायता से फ्लश कर देंगे। उसके बाद में Cannula का ढक्कन लगा करके इसको एडेसिव टेप से फिक्स कर देंगे। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें।